अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं Speaker pro tem की ओर। भाई what is the meaning of Speaker pro tem? Normally क्या होता है, Speaker pro tem जो कहते हैं, जब भी नई इलेक्टेड Lok Sabha आती है, जैसे ही नया जो कहते हैं Lok Sabha का इलेक्शन होता है और नई Lok Sabha फर्स्ट टाइम जब मीट करती है, तो जो पुराना Lok Sabha Speaker होता है वो अपनी ऑफिस जो कहते हैं वेकेट करता है उस टाइम पे। सबसे खास बात यह है कि normally Speaker of the Lok Sabha अपनी ऑफिस वेकेट नहीं करता है till the newly elected Lok Sabha meets, till the newly elected Lok Sabha meets. ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The office of the Speaker does not get vacated till the newly elected Lok Sabha meets. यानी जब पहली बार नई Lok Sabha मिलती है फर्स्ट टाइम पे, उस टाइम पे जो कहते हैं पुराना जो Speaker होता है अपनी ऑफिस वेकेट करता है, और उस टाइम पे यहाँ पे President ऑफ इंडिया, यहाँ पे President राष्ट्रपति जो कहते हैं कहीं ना कहीं जो भी सीनियर मोस्ट मेंबर होता है उसको कहीं ना कहीं Speaker pro tem के रूप में अपॉइंट किया जाता है। Senior most member not in the terms of age, not in the terms of age but in the terms of experience. भाई कोई मान लो पांच साल से सांसद है, पांच टाइम से सांसद है, जो कहते हैं मान लो बीस साल से सांसद है, पच्चीस साल से सांसद है, यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर है वो, तो कहीं ना कहीं उसको एक्सपीरियंस है। तो जो भी सीनियर मोस्ट मेंबर होगा, ठीक है, और ऐसा ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं लिखा, इट्स एन कन्वेंशनल, ठीक है, तो राष्ट्रपति नॉर्मली किसी को भी कर सकता है, ठीक है, बट कन्वेंशनली आप कह सकते हो जो भी सीनियर मोस्ट मेंबर होगा उसको कहीं ना कहीं Speaker pro tem के रूप में अपॉइंट किया जाएगा। तो President would be appointing the senior most member of the house as a Speaker pro tem. और यहां पे अब Speaker pro tem का जो कहते हैं दो मेजर रोल रहते हैं, Speaker pro tem के दो मेजर रोल रहते हैं। न्यूली इलेक्टेड मेंबर्स जितने भी आएंगे, न्यूली इलेक्टेड मेंबर्स जितने भी आएंगे उनको ओथ दिलाना, जो कहते हैं शपथ दिलाने का काम, ओथ अफर्मेशन दिलाने का काम जो कहते हैं वो कौन करेंगे, वो Speaker pro tem करेगा। नॉर्मली आपको मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था ओथ और अफर्मेशन जो कहते हैं कौन दिलाता है, President दिलाता है, बट President अपनी जिम्मेदारी जो कहते हैं किसको देता है, Speaker pro tem को। और जब तक आप ओथ और अफर्मेशन नहीं लेते हो, you does not become eligible to participate in the proceedings of the house and even you can not vote in the house, ठीक है, and you are even not eligible for parliamentary privileges and immunities जो कहते हैं। तो ओथ की ये इंपॉर्टेंस है। तो जो न्यूली इलेक्टेड जितने भी मेंबर्स है उनको ओथ दिलाने का काम कौन करता है, Speaker pro tem करता है। और Speaker का जो इलेक्शन कंडक्ट करवाना होता है, Speaker का जो इलेक्शन कंडक्ट करवाना होता है वो कौन करता है, Speaker pro tem करता है। तो Speaker का जो इलेक्शन कंडक्ट करवाना होता है वो कौन करेगा, Speaker pro tem करेगा। और जैसे ही नया Speaker पिक्चर के अंदर आ जाता है, भाई भाई इलेक्शन हो गया, नया Speaker इलेक्ट होके आ जाता है, ठीक है, जैसे ही नया Speaker इलेक्ट होके आ जाता है तो आप कह सकते हो ये जो पोस्ट है खत्म हो जाएगी। It ceases to exist, it ceases to exist, यानी वो पोस्ट जो कहते हैं खत्म हो जाएगी। सो काइंड ऑफ ये टेम्पररी पोस्ट है। जब भी न्यूली इलेक्टेड Lok Sabha आती है तो उस टाइम पे Speaker Pro-tem दो रोल निभाते हैं, न्यूली इलेक्टेड मेंबर्स को जो कहते हैं ओथ दिलाना और Speaker का जो कहते हैं इलेक्शन कंडक्ट करवाना। और जैसे ही नया Speaker आ जाता है, Speaker Pro-tem की जो कहते हैं पोस्ट क्या हो जाती है, खाली हो जाती है। It ceases to what exist, that is the thing. तो ये Speaker Pro-tem है।